स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। आज की वीडियो में बात करेंगे अपन ग्रेस मार्क्स के बारे में कि ग्रेस मार्क्स होते क्या हैं, कितने दिए जाते हैं, किन बच्चों को दिए जाते हैं एंड किस कंडीशन पर दिए जाते हैं। क्योंकि अगर आपके एक या दो बोर्ड एग्जामिनेशन बिगड़ गए थे, क्वेश्चन पेपर आप ठीक से अटेम्प्ट नहीं कर पाए थे, आपके या तो पासिंग मार्क्स या फिर उससे कम आ रहे हैं, तो ग्रेस मार्क्स एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको फेल होने से बचा सकती है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा। नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए, नोटिफिकेशन आइकन ऑन कर दीजिए, MP BOARD की सारी अपडेट्स आपको यहाँ पर दी जाएंगी। अब देखिए ग्रेस मार्क्स को आप ऐसा समझ सकते हैं कि ये होते हैं आपके फ्री के नंबर, यानी कि जो टीचर आपकी कॉपी चेक कर रहा है वो ये नंबर आपको फ्री में देता है। किसी भी क्वेश्चन के ये नंबर नहीं होते हैं, ये टीचर का मन होता है। अब मैं आपको बता देता हूँ MP BOARD में ऐसा सीन है कि टेंथ में अगर आप हैं तो ग्रेस मार्क्स में आपको छः मार्क्स दिए जाते हैं एंड अगर आप ट्वेल्थ में हैं तो आपको ग्रेस में पाँच मार्क्स दिए जाते हैं। अब ये ग्रेस मार्क्स का काम होता क्या है, क्या सभी को ये दिए जाते हैं एंड मैक्सिमम कितने सब्जेक्ट में आपको ग्रेस मार्क्स दिए जाते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए जिन बच्चों के मार्क्स पासिंग मार्क्स के आसपास आते हैं, यानी कि पासिंग मार्क्स में तीन या चार नंबर कम रह गए हैं, जैसे टेंथ के आपको ट्वेंटी फोर मार्क्स चाहिए पास होने को और अगर आपके उन्नीस या फिर अठारह मार्क्स भी आ रहे हैं तो ऐसे में क्या होता है, बोर्ड की तरफ से आपको ग्रेस मार्क्स दे दिए जाते हैं। मैंने आपको बताया था कि टेंथ में मैक्सिमम छः दे देते हैं एंड ट्वेल्थ में आपको पाँच मार्क्स दे देते हैं। तो अगर आपके किसी एक सब्जेक्ट में ऐसा हो रहा है, बाकी सब्जेक्ट में आपने अच्छा किया है एंड कोई एक सब्जेक्ट आपका रुक रहा है तो उसमें आपको ग्रेस मार्क्स दे दिए जाते हैं। ग्रेस दे के आपको पास कर दिया जाता है, जिससे कि ना ही आपकी सप्लीमेंट्री आती है ना ही आपको फेल किया जाता है। अब ऐसे ट्वेल्थ में होता है पासिंग मार्क्स मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताए थे, उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था सेवेंटी मार्क्स में से और एट्टी मार्क्स में से, तो वहाँ पर आप करेक्शन कर सकते हैं। थर्टी थ्री परसेंट आपके पासिंग मार्क्स होते हैं, तो अगर उनमें से कुछ मार्क्स आपके कम रह जाते हैं तो मैक्सिमम पाँच मार्क्स तक का आपको ग्रेस दी जाती है। एंड अगर बात करें कि मैक्सिमम कितने सब्जेक्ट में ऐसा हो जाता है तो मैं आपको बताऊं ऐसा देखा गया है कि सिर्फ एक ही सब्जेक्ट में आपको ग्रेस दी जाती है। ऐसा नहीं है कि दो तीन सब्जेक्ट में आपको एक साथ ग्रेस दी जा रही है, वो भी आपको तब दी जाती है जब बाकी के सब्जेक्ट आप पास कर रहे हो, एक सब्जेक्ट आपका रुक रहा हो, तो ऐसे में आपको ग्रेस देके पास कर दिया जाता है। तो अगर आप भी MP BOARD EXAMS RESULT 2023 आराम से चेक करना चाहते हैं बिना किसी दिक्कत के, तो आपको आपका प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है MP BOARD EXAMS RESULT 2023। Fourth number का जो ऐप दिखेगा इसी को आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पर आप चाहे तो रेटिंग दे सकते हैं, कुछ भी डिस्क्राइब आप कर सकते हैं। ऐप को आप जैसे ही ओपन करोगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, टेंथ रिजल्ट और ट्वेल्थ रिजल्ट। तो जैसे ही आपका रिजल्ट अनाउंस होगा आप इस ऐप के थ्रू भी आपका जो रिजल्ट है वो चेक कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको ये ऐप दे रहा हूँ, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ग्रेस मार्क्स का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। एंड ये जो आपको ग्रेस मार्क्स दिए जाते हैं ये आपकी मार्कशीट में भी शो होते हैं। आप ध्यान से देखोगे एक रिमार्क्स का ऑप्शन होता है, वहाँ पर शो किया जाता है कि इस सब्जेक्ट में बच्चों को ग्रेस मार्क्स दी गई है। तो काफ़ियों को ये पसंद नहीं आता है, वो ये सोचते हैं कि इससे अच्छा तो हम सप्लीमेंट्री एग्जाम दे देते हैं या फिर हम ईयर रिपीट करते हैं। अब वो आपकी चॉइस है। बाकी कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।